हलो फ्रेंट्स बहुत बहुत स्वागत है तो अड़ा सारयां था मेरे चैनल शाइना गौयल थी सो फ्रेंट्स पेपर तो अड़ा चुक्या थी अपां mcqs जिननी ज्यादा तो ज्यादा प्रैक्टिस कर सकते हों कर रहे हैं ते देखो फ्रेंड्स जड़ी अपनी पंजाबी है पंजाबी ते उपर अपा तक्रीबन मोहर लगा चुक्या हुन अपा पंजाबी होरनी पड़ांगे जड़े बाकी सुब्जेक्ट्स उनना रिलेटे पिछले सालां विच पुछे गए ने इंपोर्टेंट ओमें तो इस वीडियो विचे डिसकस करांगे ते हो सद्या एक वीडियो हो रावे क्योंकि एक कोई वीडियो बहुत जादा लंबी हो जागी ते तुसी थाक भी जाओंगे ते दो वीडियो विच में तॉडिनल अश्वनडेमुद से अधार्डियो। है आपच प्रते कि एक सेश्ए ते सब्सक्राथ काट जियुटे कोशन देख आदें Ăदियों the most important feature in drama is dialogues नुट जव जडो कोई भी drama होंदे हो दोाधे इछ इम आर्टांट ंुट जोंल। है अपा किन्नी accurately बोल देया हुन जिमें आही वर्ड लेलो इते बच्चे इन्हों pronunciation बोल देया है लेकिन हुंदा की है प्रनांसियेट ठीक है प्रनांसियेशन अपैद्धा बोल देया इन्हों की कहने भी accurately words नों बोलना next question देखो along with basic language skills जड़े अपने ने LSRW याने की listen, speak, read ते write ते में तो अंदाजना है एसे order वीच ही तो नों पुछे भी जाने के paper वीच ते तुसे यही order follow करना है सब तो पहला listen, सुनना, फिर speak, बोलना, फिर read, पढ़ना, ते write, लिखना ठीक है? literature makes an important contribution in other areas of language including inna skills तो इलावा literature किते contribute कर दे, word meanings and grammar inna विच वी contribute कर दे expression and creative writing हुन देखो ये सारी चीज़ा बच्चानू English ते paper वी चानदिया ने इनna school दे जेत उसी जानदे होंगे ता फिर O option अपनी केडी सही है, C, both A and B moving on to the next question, which method of teaching grammar provides enough pattern practice that ultimately leads to incidental learning केडी method होंदी है जे अपा grammar teach करने बच्चे नूँ O की है, inductive method जी में अपा examples दढ़िए, पहला बच्चे नूँ फेर rule तक वदी है या फिर जड़ा उनू जन्रलाइज करिए, ठीक है, inductive ते deductive दोनू है जे methods है जड़े हर टेट दे paper वीच हर पैड़ागोजी दे subject वीच तो आनू पुछे भुछे जानगी, ता है समझ लो जे तो आनू English भी चाल गया, ता है पंजाबी भी चाल गया ता भी तुसे नू कर सा दियो, mathematics भी चाल गय कोई भी English दी काल कर लो, सब तो पहला आंदे है phonics यानि कि ओधी sounds, फिर आंदे है ओधे letters, फिर आंदे है words, फिर phrases, then sentences, फिर आपा कहने है paragraph, फिर अग्गे दी अग्गे वद्दा तुरिया जानदा है system, ठीक है, next question देखो, that the same word changes the meaning of the word if uttered differently, refer to which level of meaning of the words, इनो पा कहने है intonational meaning, all normal living beings are endowed with some innate internal capacity for language acquisition, यह हुन देखो, पाप अपन्जाबी वीच भी किता सीगा, नौम चौंस की दी थियोरी में तो नू करवाई है, ते नौम चौंस की कियां दे कि हर परसंदे अंदर एक internal capacity हुन दे किसे भी language नो acquire करन दी, learn करन दी नी, language acquire करन दी, ते ओ अपा नो other animals ना device, जड़ा पा कहने है कि पांच साल तक दी उमर तक, बच्चे बहुत वहतर तरीके ना लो, चीज़ना सिख साग दिया, ते उननो टाइम देना चाहिए, बच्चे नो चंगिया चंगिया चीज़ना सिखाओ, उनना दा माइंड शाप करन दी कोशिश करो, जड़ा तक बच् identification और decoding sounds, कि जड़ा बंदा बोल रहे हो, चीज़ना identify करो कि बोलना की चाहरे है, understanding syntactic patterns और structures, identifying information, emotional and attitudinal tone, हुन अपा कहने है, कोई बंदा बोलता अपानू words कुछ रहे है, लेकिन अपा कहने है, तेरी tone कुछ हो रहे है, तो बोल कुछ हो रहे है, ओ कि मैं है, क्योंकि अपने listening skills है, जड़े, ओ समझ रहे है, तो बोलता भी प्यार वाले शब्द रहे है, लेकिन बोल तो गुसे चाहरे है, तेरी expression गुसे वाले ने, गुसा कंट्रोल करके बोल रहे है, अपानू पता लाग जाओंदा है, it means all of the above अपना की होरे, correct answer, next, in order to make evaluation and enabling factor for learning, rather than an impediment, impediment means रुकाव positive assets ने, ओ सारे लिखे जांदे है, हुन तुसी जे fashion movie भी देखिया न, ओदे भी सारा लिखे होंदा है, portfolio बनाया होंदा है, कि साड़ी है, असी एस advertisement वीच काम किता है, सारा positive positive जिकर किता होंदा है, ते एथे भी portfolio दा मतलब किया है, कि बच्चे दे positive achievements नो record किता जांदे है, ठ next, there is at least one characteristic that is common to every successful language learning experience we have ever known, and that the learner is exposed one way as another to an adequate amount of the data of language to be learned, these are the views of एक इना ने क्या है, ए रदर फोर्ड ने क्या होया है, देखो हो सादे तो नो ही questions लगगन वी अपा marathon वीच वी दिसकस किते सी, ता definitely ये questions अपा डिसकस किते सी, लेकिन ओ marathon डिसकस किते नो भी अपानो काफी दिन होगे ने, लेकिन हुन जड़े ज़्यादा important नी न, ओ मैं marathon विचो चांट के, chapters विचो काड़के, ओ तोड़े वास्ते questions लगए आई है, ठीक है, एस चीज वास्ते तुसी confused ना हो न, जे तुसी marathon recently study किती है, तुसी ये वीडियो skip भी कर सादियों तो बाकी subjects तुसी आवदे पार सादियों, अदवाइस ए वीडियो बिल्कुल भी miss ना करियों, क्योंकि एदे विच सारे important जड़े concepts ने, topics ने, ओ दे MCQs मैं तोड़े वास्ते लेके आई है, हुन देखो next किये, which one is not a method of teaching spellings, जब बच बच्चे नो spelling सिखानात है, केडा method है न चारावी चो नहीं हैगा, ओ हैगा dramatization, हुन ड्रामा करके तो आपा spelling नहीं न सिखावागे, dictionary दी help नाल सिखावागे, drill and practice नाल हुनदा है, dictation नाल भी बच्चे नो spelling सिखाई जान देने, आगे देखो, when grammar is taught not as a separate subject, but along with the graded readers, it is called functional grammar, जो तो grammar नो पाँ बिलकुल अलग subject दी तरह English grammar दी जे में बुख हुन दी है, उमें नाप नाम दे हुए, subject दे नाल नाल ही grammar दी अपा knowledge दे जाई है बच्चे नो, उनो की कहन दे है functional grammar, ठीक है जी, next two and two makes four, this sentence is assertive, यहनू assertive कहने है, which of the following is a method for teaching reading, reading जे आपा बच्चे नो sentence, phonic, यह तिन्नो चीज़ा reading भी चाम दिया ने, phonic means sound, फिर alphabets दी recognition, फिर sentence, यानिकी all of the above, functional grammar, किदर गया, sorry, functional grammar is also known as descriptive grammar अपा है, नो descriptive grammar भी कह सादिया, ठीक हो साद तो नो question आजे न, ओधी विच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् आजे विच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् presentation in a systematic manner हुन केड़ content, केड़ी class नू किनना पड़ान है किनने periods विचो content खतम करने ठीक है, इस सारा कुछ select करना presentation in a systematic manner विच, this statement sold true for structural approach, हुनमे तो नू English विच approaches the methods of teaching दा एक common video करवाई सी, ठीक है वोदे विच structural approach भी करवाई सी ते एदा answer की है, जोरो पास सारा कुछ systematically चल दिया न, उनू पास structural approach कहने है next, an expression of the meaning of a word or phrase, using other words or phrases, often in an attempt to make the meaning easier to understand, is known as paraphrase once there was a woman named bunny, whose smile was so happy and funny, हुन देखो जड़िया तो नू कुछ rhyming दिया, lines दितिया हुई याने न, इम दिया, एदे विच उन पुछदा की है the above lines are an example of एग्जाम्पल है गया, limerick दी, हुन में तो नू लिमरिक वास्ते भी दास दा, देखो bunny ते funny जदो कोई भी line ना चाड़ दे होए, lines दे last words rhyme करन, जिमें ए दोनों rhyme कर रहे है forgot ते not rhyme कर रहे है, ठीक है pairs बन रहे है न, उनो पा की कहने है limerick, ठीक है limerick lines हुन दी है, जिते नाल नाल words rhyme कर देने, बनी funny, sunny, जिमें एद्दा कुछ आजे नाल नाली, ठीक है next, mental pictures और impressions created by और accompanying words or sentences is known as imaginary imagery which of the following statements is true about GTM, grammar translation method वास्ते केड़ी चीज ट्रू है, ओ हैगी है the teacher must know both the languages, GTM केड़ी है अपा कैने oldest method, जिते कोई भी चीज पाद रहे हैं, उनों पा एक तरह नाल ट्रांसलेट का रहे हैं, mother tongue वीच, ठीक है, the spoken aspect of the language is not to be stressed यानि कि जेड़ी अपा language वीच पड़ा रहे हैं, जिवे हुन में तो नों English वीच पड़ा रहे हैं, पड़ा आता English थी पैड़ागोज रहे हैं, लेकिन बोल पंजाबी च रहे हैं ठीक है, अपा stress पंजाबी ते नहीं करना, अपा stress की ते करना है, जेडी लेंगोज अपनी टार्गेट है, टार्गेट के डिया English language, ठीक है, देन नेक्स्ट ग्रेमर रोल्स आटो बे मेमोराइज एकसरसाइज आर मोस्ली संटेंस बेस्ट, थाह सारे दे सारे ओप्शन सही है यानि कि ओल आफ दी अबव अपनी की है करेक्ट आंसर नेक्स्ट कोस्टिन वर्ड्स लाइक ब्रेक, ब्रेक, पीस, पीस हुन देखो तुसी ब्रेक ते ब्रेक, इनन दोने थे spellings different है, लेकिन pronunciation same है, ठीक है, जित्थे same बोल ले आजावे लेकिन ओधा, जड़े spelling विच मिस्टेक होई, सारी difference होई, ठीक है, spelling अलाग होन ओनू अपा की कवांगे homophones, जी में एक होर example में ता हुन दिनिया, sun sun, ए हुन देखो इथे spelling दा फरग पाए गया न, लेकिन बोल दे आपा बेटेनू भी सान आ, ते सूरज नू भी सान आ, एक या homophones हुन दे है, next an approach to language teaching which seems to focus on language in its entirely rather than breaking it down into separate components such as reading, listening, writing, grammar etc. is known as holistic approach हुन अपा बच्चे दी development दी भी गाल कर दिया जोदो मैं कैनिया, all-round development मैं हमेशा use कर दिया holistic word भी, holistic development यानि कि सारे aspects नू cover करके देखना, आई नी भी अलग अलग अपा ना चीज़ा नो देखिए, entirely rather than breaking it into separate components ठीक है, एक कमान के देखो ना सारे नो combine करके देखो next, which of these is not correcting GTM, केड़ा correct नहीं है grammar is taught inductively एक correct नहीं है, क्योंकि जड़ी basically grammar है ना, grammar की में सिखाई जान दी है तुसे देखे होगा, जिवें तुसे नाउन दा chapter स्टार्ट करना है, तब मैं की पहलना examples देंगे, पहलना definition करांगे पहलना definition दसन की तो अन्नो noun की हुंद है, फिर ओधी examples करांगे, यानि की grammar हमेशा deductive method नाल पढ़ाई जान दी है ठीक है, पहलना rule या फिर ओधा जड़ा main rules ही हुंदे नहीं या फिर generalization है, ओधास दिये फिर examples वनी नू बढ़ दिये, grammar वीच ठीक है, ये important question है next is passive vocabulary means that learners know the meaning of words but hardly use them, passive vocabulary अपनों में meaning पता है, word पता है लेकिन अपनों normal language वीच अपने use ही नहीं कर दे next देखो, semantics is the study of vocabulary, always and never are, की हुंदे, adverbs हुंदे which of the following letters is most often not pronounced before a consonant, consonant तो पहलना केड़ा letter नहीं बोले है जान्दा, ओ हैगा जी आर, next दो phonology is the study of sounds, अप मैं तो और नहीं गाल किती है sounds ते phonology, दोनों की ये interrelated चीज़ आने when skimming, we read to arrive at the guest, हुन मैं तो रिवाइज कराना चाहूंगी, skimming ते scanning दो terms हुन दियाने, ठीक है एक ता हुन दिये जी skimming ए reading दे aspects ने, जो आपा कोई भी चीज़ रीड कर दे उन आपा दो तरीके नाल रीड कर सादे या ता पा scanning कर दे या आपा की कर दे हैं, skimming कर दे हैं skimming हुन दे हैं, जिवे तुसी न्यूस पेपर रीड कर रहे हूं general, casual reading दे रहे हूं ठीक है, वी overview जा ला रहे हूं लेकिन scanning की कर दे हूं, जिवे हुन तोड़ा कल, टैट दा पीपर आ गया, तुसी अपने जड़े notes है, बनाए हुए, या फिर तुसी मेरी videos दे दे हूं, इनन तुसी scan कर दे नहीं हो, बिल्कुल, वी proper सानुई की word पता हुए यस चीज़ दा, या फिर newspaper वीच कोई इस्तिहार देखना है, तुसी job related information देखना है, तो नहीं को column नजर आ गया, एनना का बनया हुए या जरा आ जा तुसी अनू की करोंगे, त्यान नाल पड़ोंगे, each and every aspect of that thing, ठीक है, उनू तुसी की कर रहे हो, scanning, clear हो गया, scanning ते, skimming ते, कोशन पका आएगा, 100% guarantee नाल next, at primary level, it is better to teach in mother tongue because it helps the children to learn in natural surroundings, बच्चां थे burden create नहीं हुंदा नाल एक concept आवा दिया, तरीक के नाल समझ आप जाम देया हो next question, a teacher of class 3 reads a story from a textbook to her learners, her next steps would be to ask the learners what they liked and enjoyed in the story, हुन एही question में आज तो नू पंजाबी विच्वी करा के हट निया, ते मैं तो नू tips, देड़े दित्ते से ट्रिक्स दस्याँ से, उन्ना वीच्वी की कहा सी, तुसी मैंनो दस हो कि जेड़ी पैडगोजी पड़ देया, ओ पंजाबी विच्वी ओहीं आएगी, इंग्लिश वीच्वी ओही आएगी तो नू टीक है, सिर्फ लेंग्वेज दा फर्क पाएगा English वी चोना ने English लिक देनी है ते पंजाबी विच पंजाबी विच पुछलानगे meaning same है pedagogy दे पूरे-पूरे number लेके आने तुसी चाहे तोनु CDP विच पुछी जावे math विच पुछी जावे ठीक है English पंजाबी किसे लेंग्वेज पुछी जावे पैड़ा को जी जो number नहीं कटाने आपा हूँ a child is studying in class 3 says I drank the water it indicates that the child has overgeneralized the rule for making past tense verbs हुन drank की है अपा कहने past tense विच यूज कर देया ठीक है कि मैं पानी पी लिया सी लेकिन ED नहीं लगना जो तो पहलना ही अगे देखो which of these is the most appropriate sequence for teaching grammar in the class ओ हैगा examples फिर comparison करो फिर बच्चे नू रूल्स तसो and then ओधी प्रैक्टिस करो option C होनी चाहिदिया मेरे according बागे तुसी वी मेननों दसी हो हुन तुसी बहुत कुछ पढ़ चुकियों वी तो डिकी राए ऐस बारे option C सही क्यों होगे क्योंके पाहुनी ता गाल करके अटेया वी grammar deductive method नाल पढ़ आई जांदिया कदे भी inductive method नाल ने पढ़ आई जांदिया ते deductive method की केंदया पहलना बच्चे नू रूल दसो grammar दे फिर example देओ फिर बच्चे नू प्राक्टिस करवा उना चीज़ा दी फिर homework sign करो एही सही method होंदा ना तो अपनी option केडी सही होरे C देख ले ना option C सही है B नहीं सही है Now next for teaching grammar the best grammar that a teacher can use is pedagogic grammar Next is practice of grammatical structures in a controlled manner can be done by gap filling grammar exercises Next देखो the major difference between an article and speech की हुंदा speech more formal हुंदिया लेकिन article ना formal नहीं हुंदा Find the words nearest in the meaning to remorse यदा मितलब की हुंदा penitent Next question देखो Find the word opposite in meaning to insipid यह हम देख सेवरी Identify the correct passive voice of the sentence Obey me एदा की होगा I should be obeyed यह फिर let I be obeyed दोनों ही सही ने क्योंकि active तो passive बना ओने तो आप passive बनन दे भी कही तरीके हुंदे ने दोनों sentences पढ़ लो या फिर जनी options तो नो दीतिया ने वो तो उनों सारीया पढ़नी है पहेंगे फिर तुसी देख सा दियो कि केडा सही है या फिर सारी सही ने नेक्स्ट देखो find the appropriate preposition to fill in the sentence उन prepositions के डे हुंदिया ने in on under into ठीक है ये prepositions हुंदिया ने she lives in Mumbai Bombay दे अंदर रहन दिया ओस city दे अंदर रहन दिया हो ठीक है into on नहीं आएगा in Mumbai हुं तुसी मैंनो comment करके विदास दियो कि मेरे जड़े students ने हो किते रहन देने I live in dash ठीक है उन तुसी फिल करोंगे कि किते रहन दुसी which type of grammar lays stress on form of grammar that is prescriptive grammar option B next which of the following statements is false we should teach the students about the language which of the following statements is incorrect mother tongue can be used as a medium to teach English language age is गलत है लेकिन अपा इस वीडियो वीच करता है ही रहे है क्योंकि मैं तो अनू concept समझाना जानी है ठीक है ते अपा पंजाबी हुन recently कर दे आ रहे है ता मैं तो अनू पंजाबी वीच पढ़ा रहे है अधर्वाइस जी अपा सोचे की English language पर आनी है ते अपा mother tongue यूज कर लांगे ओ बिल्कुल गलत है ठीक है next देखो question next question which of the following statements is not true about language language is not outcome of a culture to which it belongs एक ही है not true लेकि लेंग्वेज हुन्दा की है outcome of the culture उन जड़ी पाफ फर्स्ट लेंग्वेज कहने है बच्चा एक्वाइर कर दावदी फैमली तो ओ की है इस कल्चर विच बच्चा रहांदा है जड़े एंवार्मेंट विच रहांदा है ओथ ही तो चीजहां सीखने तो अप्षय नहीं आपनी की correct होगी क्योंकि आप not true लबन है true नहीं लबना not true देखना पाने false वाली option देखनी है तो फ्रेंड्स इस वीडियो नहीं इत्थे ही पॉस कर देखने अधर वाइस बहुत जादा लंबी चली जाओगी ठीक है ते अगली वीडियो विच थोड़े जे कोस्चन्स हो नहीं जड़े मैं तो और इंग्लिश रिलेटेड ही डिस्वस करऊंगी ते फ्रेंड्स जे तो अगली वीडियो विच तल दन के वाचिंग फ्रेंड्स